हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं शारजाह और अबू धाबी के बीच में जो ये यूएई टी ट्वेंटी लीग का आज का मुकाबला खेला जाएगा, जो कि शारजाह के ग्राउंड पे ही खेला जाएगा रात आठ बजे से। तो हम इस वीडियो में जानेंगे कैसा ये पिच बिहेव करता है और इस पिच के अकॉर्डिंग कौन से प्लेयर आज हमारे लिए अच्छे पिक हो सकते हैं, किस तरीके से आज आप अपनी स्मॉल लीग की बेस्ट टीम बना सकते हो, ग्रैंड लीग के कौन से ट्रम्प पिक्स हो सकते हैं, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है। ये जो विकेट है अगर आप देखोगे तो ओवरऑल यहाँ पे बहत्तर मुकाबले खेले गए, जहाँ पर एक सौ छप्पन फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है। मैक्सिमम टाइम 150 के बिलो 36 टाइम स्कोर गया है और उसके अलावा 11 टाइम्स 190 का अबव भी गया है। अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, पहले आप ये देखो इस टूर्नामेंट में जो पांच मुकाबले खेले गए, 136 फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 126 सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर है, 26 विकेट स्पिनर, 40 विकेट पेसर। यहाँ से और यहाँ से देखने में लग रहा होगा कि ये विकेट एक न्यूट्रल विकेट है, ठीक है, आप मान भी सकते हो एक न्यूट्रल विकेट, लेकिन मैं अगर इन शॉर्ट बताऊं तो ये विकेट कैसा बिहेव करता है। देखो इस टूर्नामेंट से पहले और उससे पहले यूएई वर्सेस अफगानिस्तान का एक सीरीज़ था, उससे पहले ये विकेट ना थोड़ा स्लो टाइप का बिहेव करता था, लेकिन उसके बाद से ये विकेट को ऐसा तैयार किया जा रहा है कि यहाँ पे स्लोनेस थोड़ी ख़त्म सी हो रही है, ठीक है, और ये ऑफिशियली बताया गया। लेकिन कभी-कभी क्या है कि अगर रेगुलर मैचेस खेले जा रहे हैं और यूज विकेट यूज हो रहा है तो पिच पे थोड़ी स्लोनेस तो आ ही जाती है। अब देखो जो ये पांच मैच हमने देखे ना, यहाँ पर आपको देखने से लग रहा होगा एक न्यूट्रल विकेट है, लेकिन अगर आप इन पांच मैच को इंडिविजुअली देखोगे तो ये वाले मैच में जिसमें दुबई कोलैप्स करी, ठीक है, यहाँ पे देखो एक विकेट खोकर ही चेज कर लिया शारजाह की टीम ने। बाकी ये वाला मैच है जो थोड़ा सा स्लोनेस दिखा था। बाकी की मैचेस अगर आप देखोगे ना, ये तीन मैचेस और ये और ये, तो ये तीन मैचेस में आपको अच्छा खासा स्कोरिंग दिखा है, ठीक है। तो चूंकि ये जो बाउंड्री है ना इसके शॉर्ट होते हैं शारजाह के, तो अगर विकेट पे थोड़ी भी स्लोनेस नहीं है ना तो रन्स बनते हैं, और अगर थोड़ी सी भी स्लोनेस है तो ये विकेट पे थोड़ा रन्स बनाना मुश्किल हो जाता है। तो दो टाइप से ये विकेट बिहेव करती है, आप किस टाइप से विकेट बिहेव करने वाली है वो पता होना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऑफिशियल पिच रिपोर्ट यदि आता है तो मैं आपको ज़रूर टेलीग्राम पे कन्वे करूंगा, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना, क्योंकि देखो जब आपको ऑफिशियल पिच रिपोर्ट पता चल जाएगी तो मोस्टली क्या होता है ना कि आप उस प्लेयर को ले पाओगे कि जो उस विकेट पे अच्छा सक्सेस होने के चांसेस रखता है, क्योंकि हम एनालिसिस इस तरीके से बताएंगे आपको। बट अगर पिच रिपोर्ट नहीं आया तो फिर वही है कि अंधेरे में तीर मार रहे हो तो उससे कोई बेनिफिट होता नहीं है, फिर तुक्का वाला बात आ जाता है, ठीक है। तो टेलीग्राम से जुड़ जाना, जैसे भी कुछ पिच से रिलेटेड न्यूज़ आएगा मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, और नहीं आ पाया तो फिर आप लोग इन्वेस्ट मत करना, वैसे भी ये मैचेज उतने अच्छे होते नहीं हैं, ठीक है। रेन के कोई चांसेस नहीं है। यहाँ पर आओ तो शारजाह की टीम ने सात में से तीन जीते हैं, चार हारे हैं। अबू धाबी की टीम ने सात में से चार जीते हैं, तीन हारे हैं। कौन लेफ्ट हैंडर, कौन राइट हैंडर है, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, कौन ऑफ ब्रेक स्पिनर, कौन लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम। इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का बैटिंग बॉलिंग टेक्निक देख सकते हो। कोई खास मैचअप है नहीं वैसे।
यहाँ पर आओ शारजा की टीम की बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है जॉनसन चार्ल्स, उसके बाद इवन जो डेनली भी इंपॉर्टेंट है बट इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे आए थे, बाहर चले जाते हैं। कैडमोर, सॉन विलियम्स, उसके बाद यहाँ पे Gregory, Daniel Sams, James Fuller, Woakes और तीक्षणा, ये लोग इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। फॉर्म की बात अगर आप करोगे तो डिकवेला ने कुछ खास नहीं किया है, जॉनसन चार्ल्स ने कुछ एक मैचेज में अच्छा किया, बाकी मैचेज में फ्लॉप रहे। जे डेनली ने भी कुछ खास नहीं किया। इंपॉर्टेंट बात क्यों है इनका कि इन्होंने कुछ अच्छा नहीं किया, बैटिंग पोजीशन फिक्स नहीं है, कभी नीचे कभी ऊपर होते रह रहे हैं। कैडमोर ने लास्ट दो मैचेस में ठीक ठाक किया है। सॉन विलियम्स ने लास्ट मैच में तीन विकेट निकाला निकाला। ग्रिगोरी बॉलिंग मिल नहीं रही है और अब तो इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे आ रहे हैं। डैनियल सैम्स ने डिसेंट परफॉर्मेंस किया है, जेम्स फुलर ने ठीक ठाक किया है, उतना अच्छा नहीं। क्रिस वोक्स ने भी ठीक ठाक किया है। तीक्षणा ने स्टार्टिंग में तो अच्छा किया, लास्ट दो मैचेस से विकेटलेस। जवादुल्ला ने ऑन एन एवरेज एक विकेट हर मैच में निकाला है। ये इनके रिसेंट परफॉर्मेंस हो गए। पावर प्ले के इनके जो बॉलर है वो है वोक्स और सॉरी what नहीं है, तीक्षणा। डेथ में जवादुल्ला, क्रिस वोक्स और डैनियल सैम्स आपको दिखेंगे इनकी टीम से ना। आ, देखो सॉन विलियम्स और फुलर आप आपस में शेयर कर सकते हैं और जवादुल्ला, अगर जवादुल्ला ठीक ठाक ओवर डाल रहे तो हो सकता है ये ठीक ठाक ओवर डाले। मोस्टली ये तीन जो है ना, ये इनके ठीक ठाक ओवर गेंदबाजी डालने वाले बॉलर्स हैं, ये तीनों शेयर करेंगे। लेकिन इसमें से देखो अगर पिच पे स्पिनिंग ट्रैक नहीं रहा ना तो हो सकता है सॉन विलियम्स को उतनी गेंदबाजी ना मिले, फुलर और जवादुल्ला काम कर जाए। और अगर स्पिनिंग ट्रैक रहा तो हो सकता है सॉन विलियम्स ठीक ठाक गेंदबाजी करे, जवादुल्ला और फुलर में से किसी से भी ओवर शेयर कर सकते हैं। ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं, ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है। हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा आपको समझने में, इजीली आप प्लेयर्स का स्टैट्स पढ़ सकते हो। ये बैटिंग से है और ये बॉलिंग से स्टैट्स है हर एक प्लेयर का, ठीक है। ये इनका ऑलराउंडर सेक्शन का स्टैट्स है, जैसे Daniel Sams, Sean Williams, Lewis Gregory, James Fuller, ये लोग अच्छा जो है स्टैट्स रखते हैं, तो मैंने इनको येलो कलर से मेंशन कर दिया। जैसे जेम्स फुलर एक सौ इकहत्तर मैच की एक सौ सत्रह इनिंग में सोलह सौ सोलह रन है, बीस का एवरेज है, एक सौ इकतालीस का स्ट्राइक रेट, तीन बार पचास भी किया है। वहीं एक सौ इकहत्तर मैच की एक सौ सैंतीस इनिंग में एक सौ अड़तालीस विकेट भी है, ठीक है। यहाँ पर आओ तो क्रिस वोक्स, मधुन शंकर, तीक्षणा, काश, कैस अहमद, उसके बाद यहाँ पे जवादुल्ला और जुनैद सिद्दीकी, ये लोग का अच्छा स्टैट्स है। आ, इसके अलावा अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट इसलिए बताया जाता है। अब हम बात करते हैं ए बी डी की playing eleven with recent score and important players. तो यहाँ पर देखो M Pepper, L Evans, David Willey, Andre Russell, Sunil Narine, Josh Little, Ali Khan, ये लोग इंपॉर्टेंट है। इवन दो यहाँ पे सैम हैन और जे क्लार्क भी इंपॉर्टेंट है, बट इन लोग का फॉर्म थोड़ा कंसर्न है। जैसे जे क्लार्क का फॉर्म अच्छा नहीं है, सैम हैन का भी फॉर्म एक में, ये दो मैचेस में ठीक किया, उससे पहले इनका बी बी एल में भी फॉर्म अच्छा नहीं था और यहाँ पे भी कुछ एक मैचेस में फ्लॉप ही रहा है। एम पेपर ने ठीक ठाक किया हुआ है।
शराफू ने एक मैच में अच्छा किया, बाकी ये भी फ्लॉप ही रहे हैं। एलिवांस का फॉर्म तो अच्छा था, लेकिन इनको फिर डिमोट करके इनका फॉर्म का वाट लगा दिया गया। इमाद वसीम ने ठीक ठाक किया है, मोस्टली मैचेस में विकेट्स निकाले हैं। आंद्रे रसल ने अच्छा किया है, डेविड विली ने अच्छा किया, सुनील नरेन ने ठीक ठाक किया, लिटिल ने लास्ट मैच में एक विकेट, उससे पहले दो मैचेस में विकेटलेस। अली खान ने फर्स्ट गेंदबाजी में मोस्टली अच्छा परफॉर्म किया, बाकी ये overall on an average decent performance क्या कर रहे हैं। यहाँ पर इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज है वो है David Willey, Josh Little, death में अली खान और आंद्रे रसल। वैसे तो देखो जॉश लिटिल भी चांसेस रखते हैं डेथ में गेंदबाजी करने के, ये ध्यान रखना है। इनकी टीम से ना ये छः गेंदबाज है जो मिलकर बीस ओवर डालते हैं, जिसमें से ना रसल मोस्टली आपको शेयर करते हुए दिखेंगे। और वो किसके साथ शेयर करते हैं, कभी अली खान एक ओवर तो कभी जॉश लिटिल एक ओवर जो शेयर करते हैं, या फिर जो भी महंगा साबित होगा वो एक एक ओवर अपने शेयर करके रसल में ही जाके डिवाइड होगा, ये ध्यान रखना है। और ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं और ये प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। सेम वही फॉर्मेट जिस फॉर्मेट में अभी मैंने आपको दूसरी टीम का स्टैट्स दिखाया, किसका कितना एवरेज है, कितना रन्स है, कितने का स्ट्राइक रेट है, सब देखने मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ों से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि किस प्लेयर का स्टैट्स अच्छा है और नहीं है। अंदाज़ा क्या मतलब देख सकते हो। एंड अगर न्यू प्लेयर कोई खेलता है तो आप डिसीजन ले पाओगे कि उसको आपको अपनी टीम में रखना है या नहीं रखना है। ये बॉलिंग सेक्शन का स्टैट्स है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। हर एक प्लेयर का स्टैट्स यहाँ देखने मिलेगा। अब थोड़ा हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करते हैं, जब दोनों टीमों का मैच होता है तो किसका कैसा स्टैट्स है। देखो शारजा की तरफ से कैडमोर दो मैच खेले, दो इनिंग में तिरसठ की बत्तीस की एवरेज से तिरसठ रन बनाए हैं। यहाँ पे जे क्लार्क ने दो मैच खेला, इकसठ रन बनाए बत्तीस की एवरेज से, तो इन लोगों का रिकॉर्ड अच्छा है। यहाँ पर जवादुल्ला जो कि दो इनिंग में तीन विकेट है। इसके अलावा यहाँ पर एबीडी की तरफ से एम खान खेल नहीं रहा, मतीउल्ला खान एक मैच की एक इनिंग में दो विकेट है, बाकी सबका डिसेंट रिकॉर्ड है। यहाँ पे कैडमोर जिनका हेड टू हेड में भी रिकॉर्ड अच्छा है, वेन्यू पे भी अच्छा है, ट्वेंटी नाइन का एवरेज है। जॉनसन चार्ल्स थर्टी नाइन का एवरेज है। इसके अलावा थोड़ा सा डिसेंट रिकॉर्ड है सबका। यहाँ पे गप्टिल ने बत्तीस की एवरेज से रन बनाए। एबीडी की तरफ से बोपारा खेल नहीं रहे, बाकी सबका एवरेज ही रिकॉर्ड है, उतना अच्छा नहीं है। बॉलिंग से तीक्ष्णा चार इनिंग में नौ विकेट है यहाँ पर, ध्यान रखना शारजाह क्रिकेट ग्राउंड पे। और डैनियल सिम्स का भी अच्छा रिकॉर्ड है, जुनैद सिद्दीकी खेल नहीं रहे। जवादुल्ला सात इनिंग में सात विकेट है और नरेंद्र चौदह इनिंग में बारह विकेट है, बोपारा आठ इनिंग में दस, रसल दस इनिंग में आठ विकेट है यहाँ पे। अब थोड़ा ये देख लेते हैं प्लेयर बैटल, ठीक है। यहाँ पर जॉनसन चार्ल्स सुनील नारायण के सामने दो बार आउट हुए हैं, लेकिन इक्यासी रन भी बनाए हैं सिक्सटी सेवन गेंदों में। जॉर्डन ली को बोपारे ने दो बार आउट किया, लेकिन बोपारा अभी खेल नहीं रहे। जेम्स फुलर को मर्चेंट डिलेंगे ने तीन बार आउट किया, बट ये खेल नहीं रहे। गप्टिल अगर खेलते तो नरेन के सामने स्ट्रगल करते हैं। यहाँ पर आओ तो इवांस को फुलर ने तेरह गेंदों में दो बार आउट किया है। बोपारा खेल नहीं रहा, अदरवाइज इनका बैटल थोड़ा तगड़ा था। बाकी सब एक एक बार आउट हुए, उतना कुछ खास नहीं है। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ।
पिंक सेक्शन से देखो जे क्लार्क, ये थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट हो रहे हैं रिसेंट, पिछले एक डेढ़ साल से इनका फॉर्म उतना अच्छा है नहीं, टेक्निक काफ़ी अच्छी है बट इनकंसिस्टेंसी की वजह से मैंने इनको नहीं लिया है। जॉनसन चार्ल्स देखो हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, हालांकि इस टूर्नामेंट में कुछ एक मैचेस में अच्छे परफॉर्मेंस किए हैं, लेकिन इनसे कंसिस्टेंसी उम्मीद करना थोड़ा रिस्की हो सकता है, इसलिए मैं अभी इनको लेके नहीं जा रहा हूँ। लेकिन फॉर्म के अकॉर्डिंग देखो, क्योंकि जब ये परफॉर्म करते हैं ना तो बहुत कम गेंदों में ज़्यादा रन बना के चले जाते हैं, तो इनको लेके जा सकते हो अगर आपको लेना है सेफली, क्योंकि सिलेक्शन भी ज़्यादा है। मैंने पेपर को लिया जो विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, एटलीस्ट थर्टीज़ फोर्टीज़ में स्कोरिंग करके जा रहे हैं। ये भी टेक्निक वाइज अच्छे बल्लेबाज है, लेकिन थोड़ा बड़ा स्कोरिंग कम देखने मिलता है। लेकिन जैसे मैंने बोला थर्टीज़ फोर्टीज़ में स्कोरिंग कर रहे हैं तो डिसेंट पॉइंट देकर एटलीस्ट जा सकते हैं। डिक्वेला भी हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, ये अपनी टीम से विकेट कीपिंग कर रहे हैं, ओपन कर रहे हैं, लेकिन फॉर्म अच्छा ना होने के कारण मैंने इग्नोर किया है। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। इसके बाद बैटिंग सेक्शन से देखो कैडमोर को लिया है, head to head venue record अच्छा है, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, थोड़ा फॉर्म अभी बीच में इनकंसिस्टेंट हुआ था, लेकिन लास्ट दो मैचेस में जब जब बल्लेबाजी आई है परफॉर्मेंस निकला है। एलिवांस का फॉर्म तो काफ़ी अच्छा था, अभी बीबीएल में भी अच्छा किया, यहाँ पे भी एक दो मैचेस में अच्छा किया है, बट इनका बैटिंग ऑर्डर डिमोट कर दिया गया है अब, और जब ये डिमोट होते हैं ना तो ये उतने अच्छे बल्लेबाज नहीं रहते, तब ये एवरेज पिक होते हैं। लेकिन अगर ये प्रमोट होते हैं तो एक चीज़ ध्यान रखना, मोस्ट ऑफ द टाइम ये आपको अच्छा स्कोर करके देंगे। सैम हैन टेक्निकली ये भी स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, बट फॉर्म इनका भी अच्छा नहीं चल रहा है। इस सीज़न इंटरनेशनल लीग में दो मैचेज में परफॉर्म किया है, बाकी में चार मैचेज में फ्लॉप। लेकिन अगर आप एक चीज़ और देखोगे तो बीबीएल में भी इनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं था, हालांकि टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है, बट करंट फॉर्म उतना अच्छा ना होने के कारण मैंने छोड़ा है। शराफू डोमेस्टिकली एक पावर हिटर के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन इस लेवल पे उतना कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस नहीं कर पाए हैं। आप देखोगे तो एक मैच में 80 प्लस का स्कोर आया था, बाकी फिर फ्लॉप रहे हैं। शायद एक मैच में 30 का भी स्कोर आया था, बट उतना अच्छा नहीं किया इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में, एक मैच को छोड़ दो तो। तो मैंने छोड़ दिया। टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, लेके जा सकते हो। जे डेनली है, है तो ये भी काफ़ी एक्सपीरियंस बल्लेबाज, शॉर्टर फॉर्मेट में काफ़ी ज़्यादा क्रिकेट खेल चुके हैं। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये कि टीम इन पे भरोसा नहीं दिखा रही है, कभी बैटिंग ऑर्डर नीचे कर रही है, कभी ऊपर कर रही है, और ये इनकी गलती नहीं है, ये टीम मैनेजमेंट की गलती है। जो भी ये यूएई टी ट्वेंटी लीग करते हैं, जो भी उनकी मैनेजमेंट है वो बहुत ख़राब है। कभी किसी भी टैलेंट को ये लोग उजागर होने ही नहीं देते हैं, बैटिंग ऑर्डर डिमोट कर देते हैं, प्रमोट कर देते हैं, पता नहीं किस हिसाब से ये लोग खेलते हैं। अब क्या चलता है इंटरनली वो तो हम नहीं बता सकते, हम बता क्या सकते हैं, पता ही नहीं है। बाकी देखो जो हो सकता है, अगर ये टॉप ऑर्डर में रेगुलर आए तो एक अच्छे पिक होते, बट बैटिंग ऑर्डर का कोई श्योरिटी नहीं है। कल्याण नीचे आ रहे, गप्टिल खेल नहीं रहे, ये लोग उतने अच्छे ऑप्शन है नहीं। ऑलराउंडर में Russell must pick, batting bowling दोनों करेंगे तो कहीं ना कहीं से पॉइंट आ ही जाएगा, और कहीं ना कहीं से पॉइंट ही देके चले ही जाते हैं, डेथ में भी गेंदबाजी करने आ जाते हैं। डैनियल सैम्स भी मस्ट है पिक, डेथ में गेंदबाजी करने आते हैं, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, बल्ले से भी अच्छा खासा प्रमोट, प्रमोशन मिल जाता है तो बल्ले से भी रन बना सकते हैं। David Willey most of the time ये आपको विकेट निकाल के देंगे, डेथ में नहीं आते, बट इनको अगर आ, देखो पावर प्ले में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं, और अगर इनको बल्लेबाजी करने का मौका मिला तो वो भी कर सकते हैं।
शॉन विलियम्स वैसे गेंदबाजी का कोई श्योरिटी नहीं है क्योंकि अभी तक जो दो मैच खेले हैं, एक मैच में एक भी ओवर की गेंदबाजी नहीं करी, अगले मैच में ही चार ओवर की गेंदबाजी कर डाली। तो यही चीज़ है जो रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है ऐसे लीग्स में, इसलिए मैं ऐसे लीग्स को कवर नहीं करता हूँ। बट आप लोगों का डिमांड रहता है, आज वैसे भी कोई मैच नहीं है तो मैं आपको ये मैच कवर करके दे रहा हूँ। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रहे, यदि ऑफिशियल पिच रिपोर्ट आए तो ही इन्वेस्ट करना, नहीं तो मत करना। अदरवाइज खेल रहे हो तो आप अपने लक को आजमा रहे हो और कोई बात नहीं है उसमें स्किल की, ठीक है। तो शॉन विलियम्स को ले लिया है क्योंकि हो सकता है ये विकेट वैसे भी थोड़ा स्लो टाइप का बिहेव करता है, अगर यूज्ड पिच यूज़ हो रही है तो इनको शायद कुछ ओवर गेंदबाजी मिल जाए। और बल्ले से भी देखो जिम्बाब्वे के बेस्ट ऑलराउंडर में से एक है, तो मस्ट पिक रहेंगे। नरेन ऐसे विकेट पे आप इनको छोड़ो मत, चाहे ये विकेट पिच रिपोर्ट आए या ना आए, ये मस्ट पिक रहेंगे क्योंकि चार ओवर पूरे करके जाएंगे। इमाद वसीम अगर स्लो विकेट रहा तो मैं फिर से इनको लेके जाऊंगा क्योंकि ये स्पिनर है और इनके पास वो तीन से चार ओवर डालने का पूरा एक कोटा रहता है, तो डालते ही डालते हैं, चाहे स्पिन के लिए विकेट अच्छा हो या ना हो। फॉर्म भी अच्छा है तो ये भी ठीक ठाक pick. James Fuller last match में सिर्फ एक ओवर की गेंदबाजी डाली, बट मैं इनसे उम्मीद कर रहा हूँ स्पेशली इन फर्स्ट गेंदबाजी। मस्ट पिक नहीं कहूँगा, लेकिन फर्स्ट गेंदबाजी के अगर गेंदबाजी आती है तो आप इनको कंसिडर कर सकते हो, डेथ में आते हैं। अभी इनका पिछले दो सीजन से ना टी ट्वेंटी ब्लास्ट देखो बहुत ब्लास्ट गया है, और इन्होंने फिर दुनिया भर की लीग जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट होता है उसमें भी खेले, उसमें भी परफॉर्मेंस किया, बल्ले से भी अच्छा किया। तो बस ओवर ना कटे तो ये आपको विकेट निकाल के देंगे। ग्रेगोरी उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे क्योंकि इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे अंदर बाहर हो रहे हैं। यहाँ से क्रिस वोक्स मस्ट पिक रहेंगे, चाहे कोई भी इनिंग हो। विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाजी इनको टीम डेथ में भी यूज़ कर रही है। इसके अलावा बल्ले से भी ये परफॉर्मेंस करते हैं। तीक्षणा को मैंने लिया नहीं है, लेकिन आप ले सकते हो क्योंकि देखो ये लास्ट दो मैचेस से ना विकेट ले जा रहे हैं, ये इसी टाइप के मतलब बॉलर हैं, ये लेते हैं तो गुच्छे में विकेट लेते हैं, अदरवाइज विकेट लेस, इतने कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं। लेकिन जो ये शारजा के विकेट है यदि स्लो रहा तो ये मस्ट है पिक, और यदि ये बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक है, इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी कर रही है तो शायद मैं इनको छोड़ दूँ और इनकी जगह जॉश लिटिल को ले जाऊँ। लेकिन देखो जॉश लिटिल को लेने का रिस्क क्या है, इनको टीम डेथ में गेंदबाजी दे नहीं रही है, तो ये एक दिक्कत है कि अगर डेथ में नहीं आए मिडल ओवर्स में ये उतने असरदार शायद ही साबित हो, तो इसलिए तीक्षणा को लिया। जवादुल्ला ठीक ठाक ओवर तो डाल रहे हैं, विकेट भी निकाल रहे हैं ऑन एन एवरेज एक विकेट, लेकिन अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग डाले तो शायद मैं इनको छोड़ दूं। फर्स्ट इनिंग में आप लेना चाहो इनको या अली खान, जिसकी भी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करे तो ये ट्रम्प पिक का काम करेंगे क्योंकि ये अंडर रेटेड पिक्स हैं, लेकिन ये डेथ में आके गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं। तो ध्यान रखना जिसकी भी टीम पहले गेंदबाजी करे आप तीक्षणा को छोड़ के इन दोनों में से किसी को लेके जा सकते हो क्योंकि ये दोनों रेगुलर डेथ में आ रहे हैं, ठीक है। बाकी नीचे कोई और प्लेयर है नहीं जो कि खेल रहा हो। तो अभी के लिए जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है, जहां पे कप्तानी मैंने जो है रसल को और वाइस कप्तानी डैनियल सैम्स को दिया है। आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो जिसकी भी टीम पहले गेंदबाजी करे। इसके अलावा इमाद वसीम यदि स्लो विकेट रहा क्योंकि फॉर्म अच्छा है, बल्ले से कभी भी प्रमोशन हो सकता है, गेंदबाजी से भी इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है तो इनको भी कर सकते हो कंडीशनली, लेकिन ये थोड़े एवरेज टाइप के ऑलराउंडर है, लेकिन फेवर्स इनके कंडीशन में है, आ, मतलब कंडीशंस इनके फेवर में है, सॉरी, <laughs> तो, तो इनको आप लोग जो है आ, कर सकते हो वीसी, ठीक है, अगर आप चाहो तो। आ, बाकी देखो यहाँ पर ना उसी फॉर्मेट में खेलना जहाँ पर सिर्फ आप ऑलराउंडर्स को ले सको, आ, मतलब छः सात ऑलराउंडर ले सको, क्योंकि ये ऑलराउंडर्स का ही गेम है, ठीक है। बल्लेबाज ज़्यादा रिलायबल है नहीं यहाँ पे। बाकी ये देखो, ये स्मॉल लीग की टीम्स है। ग्रैंड लीग में आप जॉनसन चार्ल्स, वोक्स, फुलर और सॉन विलियम्स के ऊपर कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट करके मैं कुछ एक आपको ट्रम्प पिक्स बता दूंगा आफ्टर टॉस। अभी मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि अभी लॉट्स ऑफ चेंजेस होंगे इनकी टीम्स में और इम्पैक्ट प्लेयर का भी लिस्ट आता है, तो मैं आफ्टर टॉस आपको बता दूंगा। अकॉर्डिंगली फिर आप अपनी टीम में ना उनको रोटेट करके ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो। ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना। और इसमें कुछ भी चेंजेस होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।